सबस्क्राइब करें फुली फॉर वल्ड यूट्यूब चैनल को और साथ दियेगे बेल आइकन पर प्रेस करें ताके हमारी निव तुमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके असलाव अलेकों दोस्तों आप देख रहे हैं Fully for World YouTube चैनल मिरा नाम है आजम ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है इस वीडियो का एंड तक जूर देख लीजिएगा वीडियो ज्यादा लोंग नहीं होगी शोट ही वीडियो है लेकिन काफी इंफोर्मेटिड हैं यहांपर लिए वाहर पास एक फोल्ट आया है जहांपर चार्टन का है धिर्फेस का है और उस पर फोल्ट justement सामने देख सकते हैं जो के इन पॉंट होते हैं जैसे जो 3-phase के 3-point होते हैं जैसे मारे normal rotary compressor में Comber Runic starting होते हैं यहाँ पर 3-phase के जो 3-point होते हैं जो जहाँ पर direct हम phase देते हैं वहाँ पर problem कुछ यह है कि वहाँ से एक point भाहिर आ चुका है मतलब कि वो blast होकर आया है जैसे भी आया है वो बाहिर आ चुका है तो वहीं से ही gases की leakी जो चुकी थी अब यहाँ पर मैं आपको proper दिखाता हूँ कि क्या यहाँ पर scene हुआ है और किस कारण यह हुआ होगा यह भी आपको बताऊंगा और अब इसका solution जो है वो क्या है यह भी आपको इस video बताऊंगा वीडियो कर अच्छी लेगी तो वीडियो को like जूर कीजिएगा चैनल पर नहीं है तो fully forward YouTube चैनल को subscribe भी कर लिजिएगा यहाँ पर यह point आप देख सकते हैं जो एक point है तीन point टोटल होते हैं यहाँ पर एक point जो है वो आप देखेंगे कि वो विल्कुल सुराख हो चुका है वहाँ पर blast हो चुका है इसका 100% decision यही होगा कि यहाँ पर जो है वो sparking हुई है और साथ में आपको यह clear कर दूँ कि यहाँ पर जब carbon आ जाता है तो यह fault chances बढ़ जाते हैं कि यह fault आपकी सामने आएगा यह च्छी बात है कि compressor blast नहीं हुआ जहां से losing ज्यादा थी कमजोर था यह point तो यही जहीर सी बात है blast होना था तो है जब blast हुआ तो यहाँ से सारी gas बाहिर आ चुकी थी और gas लीकी जो चुकी है अब यहाँ पर इसको हम किसी भी सूरत में इसके उपर connect नहीं कर सकते दुबारा मतलब यह जो point जल चुका है बाहिर आ चुका है इसको हम दुबारा वहाँ पर नहीं adjust कर सकते हैं और यह आया किस कारण में आपको बताया कि यह जो है हमेरे किसी sparking की वज़े से आया है अगर आपकी यह थींबल जो है यहाँ पर connect हुए है यह अगर लूज होंगे तब यह प्रोब्लम मैंने और भी कई बार यह प्रोब्लम दिखी है थींबल लूज होंगे यहाँ कोई joint लूज है जो यहाँ से मतलब wire connect की हुई है आपने joint lose है यहाँ पर carbon आया हुआ है तो अच्छे से इसको रेकमार लगा कर साफ करके हमेशा थींबल लगाएं थींबल अगर आपके रस्टी हैं काफी तो point रस्टी है तो इनको अच्छे से साफ करके लगाएं या new लगा लें और point को हमेशा साफ करके ही जब भी change करें तो लगाएं अगर इसके ओपर काफी ज़्यादा आपको नज़र आती है ऐसी rust मतलब नज़र आती है तो उसकी वज़जा से जो है यहाँ से ब्लास्ट हो जाता है अब यह scroll compressor है scroll type compressor है और इसको हम change ही करेंगे जाहिसी बात है यह कि इसको replace करना ही सबसे बेहतर है यह किसी भी सुरत में अब नहीं चलेगा इसको change करना बहुत ही easy है compressor को मैं इसकी मुकंबल detail में वीडियो बिना दूँगा जब हम इसको change करेंगे कोशिश करूँगा कि आपको एक वीडियो दे दूँ जिसमें आप scroll compressor को कैसे easily change कर सकते हैं प् पसंदा यह वीडियो को like करें चैनल पर नहीं है तो इसको subscribe करने मैं मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में अल्लाहाफीज